हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में JP university Chhapra history honours paper के निबंध के ऊपर बात करेंगे कि JP University Chhapra जो है उसमें जो हिस्ट्री ऑनर्स के पेपर होते हैं या सब्सिडरी जो पेपर होते हैं हिंदी के, उसमें जो एक क्वेश्चन आता है, आपको सबसे लास्ट क्वेश्चन मिलेगा, वह क्वेश्चन रहता है निम्नलिखित में से किन्हीं एक विषय पर निबंध लिखे। और यह निबंध जो होता है आपका पंद्रह नंबर का होता है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण आपका रोल अदा करता है। आपके अगर हिस्ट्री ऑनर्स है तो आपका सौ नंबर हो तो उसमें आपका महत्वपूर्ण अदा करेगा, नहीं तो आपका जो फिफ्टी नंबर का होता है सब्सिडरी सब्जेक्ट में जो लेते हैं लोग, उसमें भी जो होता है आपको पाँच नंबर का या दस नंबर का जो है निबंध लिखने के लिए आता है। तो निबंध जो होता है आप किस टॉपिक के ऊपर लिखेंगे, तो कैसे आप लिखेंगे इसके बारे में बात करेंगे, और किस टॉपिक के ऊपर आपको लिखना है वो तो आपको एग्जाम में मिलेंगे ही। मैंने जो है प्रीवियस तीन चार वर्षों से लगातार जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं फर्स्ट या सेकेंड ईयर के एग्जाम में हिंदी ऑनर्स के पेपर में, उसको मैंने एकत्रित किया है। और साथ ही साथ जो है हिंदी के रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण निबंध होते हैं उसको मैंने एकत्रित किया है, जो कि बीए या बीएससी एग्जाम में जो हिस्ट्री ऑनर्स लिए हुए हैं या हिस्ट्री ऑनर्स सब्सिडरी में लिए हुए हैं उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रोल अदा करेगा दो हज़ार इक्कीस के एग्जाम में, क्योंकि आपका जो एग्जाम होने वाला है मे बी नेक्स्ट मंथ में होने वाला है। तो अगर आपको तैयारी कर लेना है, क्योंकि आपका अगर सौ नंबर का हिंदी है तो आपको पंद्रह नंबर का पूछेगा, अगर आपका पचास नंबर का भी है तो उसमें भी आपको पाँच या आठ या दस नंबर का पूछेगा। तो मैं इसमें जो हूँ टोटल पंद्रह जो है महत्वपूर्ण निबंध के टॉपिक बताने वाला हूँ, जो कि हिस्ट्री ऑनर्स पेपर के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इन पंद्रह में से ही जो है एक दो आपको एग्जाम में ज़रूर आएगा, आपको उस दोनों को तैयारी कर लेना है और आपको एग्जाम में अच्छे से लिखना है। तो हम एक एक कर कर जो है जो निबंध के टॉपिक है उसके ऊपर बात करेंगे। पहला जो टॉपिक है वह है मेरे प्रिय कवि मैथिली शरण गुप्त। यह हिंदी के पहले राष्ट्रीय कवि थे मैथिली शरण गुप्त, जो कि यह क्वेश्चन दो साल लगातार पूछा गया हुआ है। मतलब पांच दिया रहता है आपको निबंध वाले ऑप्शन में, उसमें से जो है केवल आपको एक लिखना होता है। तो पहला यहाँ पर था मेरे प्रिय कवि मैथिली शरण गुप्त। सेकंड है राजनीति और जातिवाद। राजनीति और जातिवाद क्या है इसके ऊपर भी आपको निबंध लिखना पड़ता है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण मैं आपको टॉपिक बता रहा हूँ। थर्ड जो है भारतीय लोकतंत्र की उपलब्धियाँ, जो हमारा भारतीय लोकतंत्र है उसकी उपलब्धियाँ क्या है इसके ऊपर आपको लिखना होगा। फोर, फोर नंबर है राष्ट्रीय एकता, जो हमारा राष्ट्रीय एकता है वह क्या है इसके ऊपर आपको जो है निबंध लिखना होगा।
पाँच नंबर है छात्र और अनुशासन। छात्र और अनुशासन में क्या संबंध है, क्या महत्व है अनुशासन का हमारे जीवन में, इसके रिगार्डिंग जो है आपको लिख सकते हैं आसानी वे में जो है निबंध आप लिख सकते हैं, अच्छी तरह से एग्जाम्पल देकर आप लिख सकते हैं। छः नंबर है विज्ञान जीवन के लिए। जो हमारा विज्ञान है वह जीवन के लिए है, तो क्यों है, क्यों महत्वपूर्ण है, क्यों ऐसा है कि बिना जी बिना विज्ञान के हमारा जीवन संभव नहीं है। तो बहुत सारे ऐसे बातें हैं जो आप लिख सकते हैं और विज्ञान जीवन के लिए जो है काफ़ी महत्वपूर्ण जो है आपका निबंध हो सकता है, जो कि आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वह है जनसंख्या समस्या। वर्तमान समय में आपने देखा होगा कि भारत सरकार के द्वारा भी जो है कई ऐसे प्रावधान लागू किए जा रहे हैं जिसमें हम दो हमारे दो, मतलब जनसंख्या कंट्रोल करने के लिए जो है ये सब नियम कानून बनाया जा रहा है। अभी तत्काल में ही जो आपने देखा होगा उत्तर प्रदेश में ऐसी बातें चली थी। तो यह जो है नया टॉपिक है जो कि आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है और कंफर्म है कि इसी में से पंद्रह में से आपको एक ना एक दो मिल ही जाएगा। आपको पाँच रहते हैं उसमें से एक ना एक दो आपको मिलेंगे ही, तो आप एकदम कंफर्म रहे और आपको अच्छे से इस सारे टॉपिक को जो है प्रिपेयर कर लेना है। अगर लिख नहीं पा रहे हैं तो आप एक बार ज़रूर इसके बारे में पढ़ें, क्योंकि आप पढ़ेंगे तो आपके माइंड में जो है इसके बारे में मेकअप हो जाएगा, बहुत सारे ऐसे बातें जो होगी आपके दिमाग में सेटअप हो जाएगी, जो कि आपके एग्जाम में लिखने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा और आपको काफ़ी सहयोग मिलेगा। एट नंबर है भ्रष्टाचार। वर्तमान समय या प्रीवियस ईयर जो भी है ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, भ्रष्टाचार पर जो है आप निबंध लिखे। तो भ्रष्टाचार पर निबंध लिखने का मतलब कि आपने जो देखा है उसके ऊपर लिख सकते हैं, जहां पर आपको भ्रष्टाचार दिखा उसके बारे में जिक्र कर सकते हैं, एग्जाम्पल दे सकते हैं, बहुत सारे ऐसे बातें जो है लिख सकते हैं। नाइन नंबर है डिजिटल इंडिया। यह भी क्वेश्चन जो है पूछा हुआ है और डिजिटल इंडिया जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह कुछ साल पहले ही जो है भारत सरकार ने इसे लागू किया कि हम अपने देश को जो है पूरी तरह से डिजिटल डिजिटल बनाएंगे। तो यह जो है काफ़ी महत्वपूर्ण जो है टॉपिक है निबंध का। और ये दस नंबर जो है मैंने आपको यहाँ लिखा है वी वी आई इंपॉर्टेंट इसलिए लिखा है क्योंकि वह यह जो है वर्तमान समय में अभी चल रहा है कोरोना महामारी। यह तो आपको एकदम लिख ले हंड्रेड परसेंट पूछ सकता है। कोरोना महामारी जो है वर्तमान समय में अभी भी है इसका इफेक्ट, और एग्जाम में तो आएगा ही आएगा, ये तो कंफर्म है, ये आपका पूछ ही लेगा। तो कोरोना महामारी के ऊपर जो है आप ज़रूर पढ़ें। इसके बाद मैं आपको कोरोना महामारी से रिलेटेड जो जानकारी है वो मैं अगले वीडियो में आपको मैं बता दूंगा कि कोरोना कैसे हुआ, क्या क्या हुआ। तो इसके रिगार्डिंग जो भी नोट्स होंगे, जो भी मतलब राइट ऐसे राइटिंग होगा वो मैं ज़रूर आपको बता दूंगा। तो लेकिन ऐसे आप याद रखेंगे कोरोना महामारी जो है काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है निबंध का। इलेवन नंबर है स्वच्छ भारत। यह भी जो है कुछ साल पहले ही जो है भारत सरकार ने लॉन्च किया था और यह क्वेश्चन जो है दो साल लगातार पूछा गया हुआ बहुत सारे ऐसे एग्जाम में, स्वच्छ भारत जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। ट्वेल्व नंबर है बिहार दिवस। हम बिहार में रहते हैं और जेपी यूनिवर्सिटी जो है छपरा बिहार में ही स्थित है, तो इसीलिए जो है बिहार से रिलेटेड भी जो है कुछ टॉपिक जो है निबंध में दे दिए जाते हैं। तो बिहार दिवस भी जो है यह क्वेश्चन पूछा हुआ है 2019 के एग्जाम में, तो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। जो फर्स्ट ईयर वाले हैं, जो सेकेंड वाले हैं, थर्ड ईयर वाले भी जो है सबके लिए है, क्योंकि टॉपिक जो होता है सेम ही होता है।
तेरह नंबर है वर्तमान शिक्षा प्रणाली। वर्तमान शिक्षा प्रणाली कैसी है, यह भी जो है काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है निबंध का, तो आप इसे भी अच्छे से तैयार कर लेंगे। चौदह नंबर है आतंकवाद। आपने जान आप जानते होंगे आतंकवाद के बारे में कि हमारे समाज के लिए, हमारे देश के लिए काफ़ी मतलब हानिकारक है आतंकवाद, हमारे देश के लिए भी काफ़ी हानिकारक है। तो इसके ऊपर आप लिख सकते हैं आतंकवाद के बारे में निबंध, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। और लास्ट जो है, यह तो बहुत साल पहले से ही चला आ रहा है कि यह क्वेश्चन हमेशा रहता ही रहता है, तो आप इसे ध्यान से देख लेंगे दहेज प्रथा, और आपको पता भी होगा कि दहेज प्रथा क्या थी, कुप्रथा। तो ये जो है मैंने अभी आपको पंद्रह टॉपिक बताया जो कि निबंध लिखने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। बीए और बीएससी जो एग्ज़ाम होने वाले हैं दो हज़ार इक्कीस में जेपी यूनिवर्सिटी के, जो बच्चे हिंदी ऑनर्स लिए हुए हैं या जिनका सब्सिडी हिंदी है, तो यह टॉपिक जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो अच्छे से आप प्रिपेयर कर लेंगे। तो आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो आप हमारे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe my channel. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.